स्वागत है आपका मेरे यूटीब चैनल स्टेडी विद अमन कुल में आज हम लाहें शिक्षा निदी शाली रास्टे राजदानी शृति दिली की कारे परतक नंबर एक क्योंकि ग्लास 9 के बच्चों के लिए विशे आपका हिंदी है डेट है 5 जिलाई 2021 तो यह आपके जो वर्क्षीट नंबर 1 से रिपीट में स्टार्ट होड़ी है जिलाई के मद में आपको आपके सब्जेक्ट के वाइस वर्क्षीट ने जाएगी एक स्पेसिविक वर्क्षी जाएगी आपको ऐसी स्पेसिफिक वर्क्षीट दी जाएगी तो आपको इने भी करना है यह आपटित गद्यान्च को पढ़कर पूछे कर प्रशनों के उत्तर लिखे तो इस आपको यह जो गद्यान्च दे रखा है इस आपको पढ़ना और जो कोश्चे नीचे पूछे हैं उन्हें आपको solve करना है महात्मा गांदी जी की ये बात स्वच्टा पर भी लागू होती है कि अगर हम समाज में बदलाव देखना जाते हैं तो सरफरतम हमें स्वयम में बदलाव लाना होगा हर कोई दूसरों की रात तकता रहता है और पहले अपने आप में गाड़ी आप सफाई में हमारा तन मन दोनों स्वस्ट और सुरशित रहता है यह हमें किसी और के लिए नहीं वरन खुद के ले करना होता है यानि हमें अपने ले करना होता है यह जागरूता जन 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 तक पहुचानी होगी हमें इसके लिए जमीनी स्थर से एक लगतर काम करना होग हमें बच्पन से ही बच्चों में सफाई की आदित डलवानी होगी उन्हें सिखाना होगा कि एक गुता भी जहां बैठता है उस जगह को जाड़ पोच कर बैठता हूँ अपने पोच से थोड़ा जाड़ देता है तब वो बैठता है जब जानवरों में सफाई साफ सफाई के प्रतीत नी जाग रुपता है तो फिर हम इंसान में क्यों नहीं है फिर हम तो इंसान है हमें बुद्धी है एक विद्धान ने कहा है कि स्वश्टा हमारे स्वास्त के लिए अतियंत आविशक है यदि हम अपने जीवन में सवश्टा को अपनाएंगे तो निश्चित तोर पर हम स्वश्ट और प्रसन रहेंगे सवश्टा एक वर्दान है जो मनिश्चे को निरंतन प्रगती इफिकास की और आगे बढ़ने की प्रिणा देती है सवश्टा का पालन करने से हम बिमारियों से तो बचेंगे जीवन की नए नए अध्याय कोशिश करके सदेव आगे बढ़ते रहेंगे यह हमारा पूरा पैरग्राफ था वो हमें सवश्टा के उपर जागुकता फिलाने के लिए बदाएगा है आपने जानदीजी की लाइन भी तो सुनी होगी आप परी दुनिया में बदलाफ कपने लाइन होगी एगर अगर अपको बदलाफ कर Україं जयसे दुनिया आप देखना ऑन pozis 22 को 5 easy से چھोटे से question दे गए है इन questions को करते हैं हम बिमारियों को किस तरह बचा सकते हैं किस तरह हम बिमारियों से तो आप इसका安सर करेंगे हम अपने घर में और अपने आसपा साफ सफाइ रखकर बिमारियों से बच सकते हैं तो यह आपका प्रेश्ट नम्मर एक हो जाएगा, प्रेश्ट नम्मर दो है, स्वच्टा को एक वर्दान कहा गया है, क्यों, क्यों कहा गया है स्वच्टा को वर्दान कहा गया है, क्योंकि अगर हमार अत्यन और मन स्वच्च होगा, तो हम निरंदर विकास के और बढ़ेंग और हम भी सकरात्मक और जगा प्रसार होगा हमें जो सकरात्मक नए पॉजिटिव ठिंकिंग पॉजिटिव एनरजी का प्रसार होगा थर्ड कुशिन है हम किस प्रकार सही चुनाफ करके सफलता प्राप्त कर सकते हैं तो हमें अपने खुद से स्टार्ट करना चाहिए नहीं कि वो करेगा तो मैं करूँगा ऐसा नहीं करना है हमें खुद से स्टार्ट करना है स्वेम से कुछ नंबर फूर्ट है समाज में बदलाव लाने के लिए हमें क्या करना होगा तो आपको अपने में बदलाव लाने हैं जिससे समाज में बदलाव जरूर आएगा कोशिन नंबर फिफ्ट है उप्युक्त गद्यांच उचित शिशर्क दीजिए यानि जो आपने अभी गद्यांच पढ़ा उसका आपको एक नाम देना है तो आप क्या देंगे इसका हम यह हमारे स्वच्छता से तो हमने स्वच्छता दिया इससे अच्छा आपको मिल भी नहीं पाएगा तो आपको स्वच्छता ही शिशर्क दीजिए और आप कुछ और लिख सकते हैं कोई और आपको अच्छा लगता है तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्षिन में ज़रूर बताईगा तो आज के हमारी वीडियो कंप्लीट होती है वीडियो अच्छे लगें तो लाइक करिए और सभी दोस्ता शेयर ज़रूर करिए अपने क्लास ग्रूप पे शेयर करिए आप देखने हैं तो अपने दोस्तों साथ दी शेयर करिए और चैनल को सब्सकाइब कर लें ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए आपको रोज डेली वाक्षेट की वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड मिल जाएगी आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप जॉइन कर सकते हैं और हमें इंस्टाइग्राम पे फॉलो कर सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में झाल झाल प्रूप झाल लोगी चैनल वीडियो